अचानक से लाइव आना बड़ा उसे कारण यह है कि हम लोग न्याय चाहते हैं और न्याय की मांग को मजबूती से कर भी रहे हैं लेकिन जिस तरह का रवया जो है उत्तर प्रदेश सरकार का है उत्तर प्रदेश पुलिस का है तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरा मैसिज देना आप लोगों को बहुत जरूरी था मैसिज यही है कि बहुत लंबे समय से यह अन्याय चाहर जो है दली समाज पे तो हुई रहे हैं लेकिन बहन बेटियों पर ज़्यादा हो रहे हैं और इसका सबसे बड़ा कारण यही है क्योंकि अपरादियों पर कानून का कोई दबाव नहीं है कोई डर नहीं है उनको जिसका खामियाजा जो है हर बार बहनों को अपमानित होकर बिज्जत होकर चुकाना पड़ रहा है जैसे मैंने कहा कि अगर कहीं भी अन्याय होता तो न्याय के लिए खत्रा बन जाता है उत्तर प्रदेश हो या कोई अन्य प्रदेश हो सभी जगा पर कमजोर वर के लोग का जिस तरह सोशन किया जा रहा है मैं अगर बात हात्रस की घटना करूं पहले अगर सुरुवात हात्रस की घटना करूं क्यूंकि बड़ी घटना है जब तक जिंदा थी तब तक तो न्याय नहीं मिला अब वो आज हमारे बीच में नहीं है हमारी बहन वो बाबा साब के सेर्णी आज हमारे बीच नहीं है लेकिन उसकी न्याय के वाज कमजोर ना पड़ जाए उसके साथ अन्याय ना हो ये हर उस भाई की जिम्मेदारी वैठती है जो बेहनों से प्यार करता है और पूरा देश और दुनिया में ये एक रिष्टा है बेहन भाई का जिसको दुनिया का सबसे पवित रिष्टा माना जाता तो आज मैं अपने लोगों को ये मैसिज देना चाहता हूँ कि मेरी जो बेहन है मैं नाम नहीं दे सकता हूँ क्योंकि मुझे अधिकार नहीं है जब तक उसको हम लोग न्याय नहीं दिला देंगे हात्रस के हमारी पीडिता बेहन बलरामपुर के हमारी पीडिता बहन बुलंचेहर के हमारी पीडिता बहन आजमगड के हमारी पीडिता बहन मेरट के हमारी पीडिता बहन ये तमाम जो पीडिता बहन हैं जिनके नाम बदले हैं जिलों के नाम बदलेने के अत्याचार एक जलसा ही है उन सब को नियाय दिलाना हम सब लोग की जिम्मेदारी आप ये महसूस करिए कितनी पीड़ाए उसने जो है सहन की गई होगी और कितना दर्द जो उसने सहा होगा मैं अपील करता हूँ दुनिया में रहने वाले भारते सविधान को मानने वाले और उन लोगों से जो इस रिष्टे की कदर करते हैं जो बेहनों की माताव मैं उन सब लोगों से ये निवेदन करता हूँ कि ये लड़ाई न्याय की है और आप दुनिया में कहीं भी रहते हैं क्युकि पहले भी आपने मेरा साथ दिया हमेशा जब भी मैंने देश में ओने वाले किसी मामले के आंदोलन के वाज उठाई तो rozum तो दुनिया में रहने वाले हमारे संतों महापुर्सों गुरूं को मानने वाले बगवान δεν कि महराज महराज क stabilizeू हूँ गुरुनानक दे महराज कहने आई हो या बावा साव अम्बिडकर जी को मानने वाले तमाम लोग हों जो दुनिया में कहीं भी रहते हैं या भारते सविधान से प्रेम करने वाले या भारत देश से प्यार करने वाले वो जो तमाम लोग हैं जो दुनिया में कहीं भी रहते हैं मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि उत्तर प्रदेश और दिल्ली की सरकार बैठकर किसी तरह इस मामले को खतम करने का प्रयास कर रही है हमें इस बहरी सरकार को जगाने के लिए अंदोलन को तेज करना पड़ेगा इसलिए आप जहां रहते हैं जिस देश में रहते हैं उस देश के में जो भारतिये दूतावास है उस भारते दूतावास के दफतर में जाके आप लोग ग्यापन दें वहां अंदोलन करें वहाँ आवाज उठाए यहाँ भारत के अंदर किसी की सरकार हो मामले जिरफ उत्तर परदेश में नहीं है मामले तो राइस्थान मद्दे परदेश में भी है मामले तमाम जगा हो रहे है मामले हर्याना में भी है जजज़र का भी मामला है राइस्थान का भी मामला सरकार किसी की हो लेकिन यहाँ अन्याय हो रहा है यहाँ जुल्म जाती हो रही है और यह जुल्म जाती इस देश के लिए यहाँ रहने वाली महिलाओ के लिए बेहनों के लिए खत्रा है तो हमें इसकी आवाज को मजबूत करना पड़ेगा मैं अपील करता हूँ कि इस अंदोलन को क्योंकि मैं नहीं चाहता है फिर किसी मनीसा के साथ ऐसा हो फिर किसी मेरी बेहन के साथ ऐसा हो फिर किसी पीडिता के साथ ऐसा हो फिर किसी की बच्ची के साथ ऐसा हो इसलिए आप जहां भी रहते हैं दुनिया में वहां से इस सरकार को निकम्मी सरकार को बैरी सरकार को जिनके परधान मंत्री जिस सरकार के परधान मंत्री हैं वो है तो देश के परधान मंत्री लेकिन आज वो जो है सिरफ और सिरफ भारते जन्ता पार्टी के परधान मंत्री ह उनको नई दलितों की जो है लुटती अस्मिता उन पे हो रहे हैं नयाय को नहीं दिख रहा है मैं इस बात से डुखियों के लाइव करना और आपसे निवेदन करना हूँ कि आप तमाम लोग जो हैं दुनिया में किसी भी देश में रहते हैं शहर में रहते हैं कि जो दूतावास है उस दूतावास पर जाकर आप न्याय की मांग को मजबूत करें जिससे बहरी तानासाई कुंगी सरकार को सुनाई दे और ये बोले अगर आज हम लोग चुप रहे तो फिर कल किसी और के साथ ऐसा होगा मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि यहाँ इस मामले को खतम करने के लिए तमाम लोगों को वहाँ जाने से रोका जाता है नजर बंद कर दिया जाता है पिडित परिवार को ड्रा धंका जाता है माने उत्ता को कलंकित कर दिया जाता है एक माँ अपनी बच्ची से जिसके साथ द्रिंदगी होती है उसको देख नहीं पाती उसको गले नहीं लगा पाती उस माँ का दर्द महसूश कीजिए मैं नोजवान साथों कहना चाहता हूँ कि आप बेहन बेटी वाले आप उस दर्द को महसूश कीए जो जो उसके उस पिडिता के भाईयों ने चाहा हम सब लोग उसके भाई है अरे बेहनों की जाती धरम नहीं होता लेकिन इस देश में दलित होना पाप है अभी साफ है मैं अपील करता हूँ आप सब लोगों से इस आंदोलन को कमजोर ना पढ़ने देकर ये आंदोलन कमजोर हुआ तो ये बैसी दरिंदे कल किसी और बेहन की तरफ जो है इसी नज़र से देखेंगे और उसको नोचने का प्रयाश करेंगे क्या करेंगे आप लोग कल क्या अपनी बेहन बेटियों को तालाव लगा के जो है बंद करके रखेंगे या इसे दरिंदों को सजा दिलाने का काम करेंगे फैसला आपका है आप दुनिया में बेटे लोग देख रहे हैं ये मोका है इस देज में जो अन्याए ये तरचाड़ जन्म जात्ती महिलाओं पर हो रही है गरीबों पर, सोशितों पर, मजलूमों पर, वंचितों पर हो रही है उसको रोकने का यहां की सरकारे नियाए देने में एरसपल हो रही है क्योंकि उनका नियाए देने का ना नियत है ना मन है यहां लोगतंत्र है और लोगतंत्र में नियाए जर्मसित अधिकार है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है जो न्याये के लिए वाज उठा रहे हैं उनको बंद किया जा रहा है इससे इसपर्श होता है कि न्याये के परतियों की भूमिका बिल्कुल नहीं है और जिस तरह से एविडेंस मिटाने का काम किया पीडितों के सहमती के बाद हूल की दरह पाल तेंग माबाब अपनी बच्ची को और पलकों पर रखते हैं भाई उसको उसकी आंख से आसू नहीं निकलने दिता कितनी तरिंद्दिगी जो है यहाँ बहनों के साथ हो रही है और ऐसे नीच लोग की जो ज़मानत की बात करते हैं इसे नीच लोग की जो हित कैसी होने के बात करते हैं उनके माना होने पर मुझे सक है। मुझे कड़े सब्दों में कहना पड़ रहा है कि पाहिलाओ पर इत्याचार करने वाले पुरूस नहीं हो सकते नपूनसक हो सकते हैं। जैसा अपराद आप किसी की बेटी के साथ करते हैं अगर वो अपराद किसी कारण से आपके परिवार में किसी साथ हो जाए तो कैसा महसूस होगा आपके ये जो दरिंदगी है ये जो हैवानियत कहां से लाते हैं किस मुण से अपनी बेनों का और मताओं का सामना कर पाते हैं किस तरह उन से आख मिला पाते हैं इसी द्रंदगी करने के बाद आप जो ये जो लोग हैंसे तो मैं वह मांग करता हूं अपील्ड करता हूं आरोप्यों को बचाने का प्रयाज किया जो अधिकारी करंचक संबली थे उनको जो है उन पर मुकदमे दर्ज होने चाहिए उनको जेल भेजना चाहिए जिससे की और को अधिकारी ऐसा ना करें फिर इस उत्तर प्रदेश में जा जंगल राज है वहां के मुख्य मंत्री को श् मुझे देदें और मैं देखता हूं कि कोई अपरादी ऐसा अपराद सोचने वाला भी जो है अगर चैंस हो जाए लेकिन क्यूंकि हमारे लोग अभी समयदारी से काम नहीं ले रहे हैं वह बटे में इस वहीं से जो है एक थोड़े से लोग सत्ता में बैटके हमारे लोगों से मताव बैनों से बजुर्गों से बच्चों से युगा सातियों से इस आंदोलन को राष्ट वियापी नहीं दुनिया में सबसे बड़ा अंदोलन बनाने के लिए संगर्श करें यहां दलितों का रहना आहिमियत रखता है तो मेरी समान को बल दे आप जिस गाउं सहर में उत्तर पर देश और देश के अंदर रहते हैं वहां कंडल मार्च करें रोज कंडल मार्च करें रोज ग्यापन दे रोज अंदोलन करें सब विधानिक दाइरे में अंदोलन करें ज तो हम पे और भी रास्ते हैं आप लोग इस से जुड़े रहिएगा आने वाले समय में सरकार अगर हमारी मांग नहीं मानती तो उसके लिए और कड़े फैंसले जो हैं लेने के लिए हम लोग मजबूर होंगे लेकिन याद रखिए और किसी बेहन के साथ ऐसा ना हो इसलिए हम अंग्रेजे जैसे हालाथ हो गएं कि यहां व्यक्तिया न्या कि empieza साथ अन्य किमांग करेंगा तो उसको लाटी मिलेगी उस फो मुकद्मा मिलेगा उसको दबादये जाएक उसको नजर्बंद्करदे जाएगा कि तो मेरि आप से यह एपील है एक भाई होने के के नाते करोडों बहनों का भाई होने के नाते करोडों माताओं का बेटा होने के नाते तमाम सोशित वंचित समाज के वाज होने के नाते कि अब हमें चुप नहीं रहना है जब तक उत्तर प्रिदेश का मुख्य मंत्री स्टीफा नहीं देगा जब तक प्रदान मंत्री जो है अंदूलन जारी रहेगा और एक लोगों का एक संदेश आता है कि आप 25 लाग रुपे सरकार ने दिये हैं मैं जिम्मेदारी से कहता हूं कि आप राइब को बचाने के लिए परसासन के लोगों ने लिये हैं वो मुझ खोल कर बताए उनके वजन के बराबर पैसे जो है हम लोग अपने प्राणों की बाजी लगा देंगे लेकिन इस देश में महिलाओ के परती जो है शुक्षा की भावना महिलाओ के अंदर आ गई है उस शुक्षा की भावना खतम करना पड़ेगा मेरी बहुत-बहुत मंगल कामने आप सब लोगों जो लोग संघर्ष कर रहे है आंदोलन को जारी रखिए आपकी द्वारा उठाई के अवाज किसी एक बहन के लिए कर सकती है अपने आजपास कहीं भी अगर ऐसे भेडिये हो तो ऐसे भेडियों को सबक सिखाईए हम बाबा साब अम्बेटकर को मानने वाले लोग हैं जिन्होंने महिलाओं को बराबर का दर्जा दिया है हम तमाम दुनिया में रहने वाली बहनों का सम्मान करते हैं और उनकी सुख्षा के लिए अपनी प्राणों की बाजी लगा देंगे हम उन अन्याय इत्यचार जैसे नहीं जो अपरादियों का साथ दे रहे हैं जाती की वज़े से हम नयाय पिरे लोग हैं हमारे संतों महापुर्शों गुर्वों ने हमें नयाय करना सिखा है महिलाओं करना सिखा है आप तमाम तरह का रोब जो है लगाईए हमारे उपर लेकिन हम लोग लड़ेंगे और जैसे विदान और तमाम साथियों को जो कर रहे हैं उस बहन के वाज को बुलंद कर रहे हैं जैसे कि कल किसी बहन के साथ ऐसा नहीं हो अगर घटनाओं के बाद जागए तो फिर यह जो है मसाल और कंडल लेकर निकलना पड़ेगा लेकिन अगर पहले जागे रहेंगे तो फ बचाना चाहते हैं तो निस्नल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करे लाइक करे कमेंट जरूर करे